हेलो दोस्तों, आज वीडियो में जानने वाले हैं RAM के बारे में। जैसा कि हम लोग मोबाइल खरीदते हैं या फिर कंप्यूटर खरीदते हैं, लैपटॉप खरीदते हैं, इसमें हम RAM ज़रूर देखते हैं या फिर प्रोसेसर देखते हैं या फिर कैमरा क्वालिटी देखते हैं, डिस्प्ले देखते हैं, बैटरी वगैरह सब देखते हैं। तो उसमें भी एक इम्पोर्टेंट पार्ट यही रहता है RAM. अगर RAM नहीं रहेगा तो हमारा शायद ऑपरेट जो है सिस्टम नहीं होगा, या मोबाइल या लैपटॉप जो कोई भी कंप्यूटर है ये सही वर्क नहीं करेगा अगर RAM ख़राब हो जाएगा तो। या फिर मोबाइल हमारा हैंग होता है, कंप्यूटर ही हैंग होता है बहुत, तो क्या रीज़न हो सकते रहेंगे। ये वीडियो में बेसिक यही सब के बारे में जानने वाले हैं, RAM के रिलेटेड फॉल्ट के बारे में जानने वाले हैं। अगर आपको इसके बारे में मालूम है तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, नहीं मालूम है तो आप पूरा वीडियो देखिए, आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर सकते हैं, नहीं तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। और भी इस तरह से नए नए टेक्नोलॉजी के बारे में जानने के लिए, नए नए फीचर्स के बारे में जानने के लिए हमसे जुड़ सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आता है, ऑल नोटिफिकेशन आता है, उसको ऑन जरूर करें, जिससे कुछ भी इस तरह से वीडियो बनाएं होम अप्लायंस के बारे में, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल के बारे में, नए नए टेक्नोलॉजी फीचर्स के बारे में, तो आपके पास वीडियो भेज सके और आप भी सीख सके, देख सके। आप वीडियो और भी लोग पास शेयर करें, आप भी नए लोगों का हेल्प जरूर करें। आप देख रहे हैं A S R new technology advisor, मैं हूं अमरजीत। चलिए कुछ नया सीखते हैं। RAM जो है एक हार्डवेयर डिवाइस है, इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स है जो बैटरी पर वर्क करता है, यानी कि डी सी बैटरी हो गया, यानी कोई भी चीज सिस्टम है इसमें इसमें पावर पे ये वर्क करता है। अगर इसमें पावर रहेगा तभी ये जो हमारा वर्क करेगा, या इसमें हम कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं या ऑपरेट कर सकते हैं, चला सकते रहेंगे। RAM R A M, RAM का पूरा नाम दे सकते रहेंगे रैंडम एक्सेस मेमोरी। जैसा कि नाम से ही मालूम चल रहा है, रैंडम और एक्सेस मेमोरी। रैंडम इस चलाने वाला कोई भी चीज़, एक्सेस माने अपने अंदर रिस्टोर करने वाला कोई भी चीज़ प्राप्त करने के लिए, या फिर मेमोरी यानी कि कोई भी चीज़ याद करने वाला चीज़, यानी कि ये जो हमारा एक मल्टीपल वर्क करता है, एक भी एक इम्पोर्टेंस पार्ट्स है अपने कंप्यूटर मोबाइल में। RAM कोई सा भी सॉफ्टवेयर हम यूज करते हैं तो यहाँ से हमारा RAM जो रहता है इसे ऑपरेट कराता है, चलाता है। सॉफ्टवेयर जो रहता है RAM से ही चलाता है। और कोई भी सॉफ्टवेयर अगर हम डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, वो भी जो है ज़्यादातर सॉफ्टवेयर हमारा RAM में ही इंस्टॉल होता है। बहुत सॉफ्टवेयर ऐसे हैं जो हमारा एस डी कार्ड हो गया, हार्ड डिस्क में हो गया, वो सब में जाते हैं, नहीं तो ज़्यादातर हमारा सॉफ्टवेयर RAM में ही डायरेक्ट इंस्टॉल होते हैं। कई बार हमारा जो RAM जो रहता है या मोबाइल जो रहता है हैंग हो जाता है, तो क्यों हैंग होता है इसके बारे में थोड़ा हम समझते हैं।
इसमें RAM जो रहता है जीबी में आता है, एक जीबी, दो जीबी, चार जीबी, पाँच, आठ जीबी, छः जीबी, सिक्सटी फोर जीबी तक इस तरह से कैपेसिटी आते रहते हैं। लेकिन सिक्सटी फोर जीबी तक ज़्यादा यूज नहीं होता है। ज़्यादातर हमारा लैपटॉप या मोबाइल में दो जीबी RAM हो गया, नॉर्मल मोबाइल हमारा एक जीबी स्टार्ट एक जीबी RAM आता है, दो जीबी, तीन, चार जीबी आता है, छः जीबी आता है, बहुत से आठ जीबी है। लेकिन अभी जो लेटेस्ट मॉडल आ रहे हैं इसमें आठ जीबी, बारह जीबी तक भी आ रहे हैं। लेकिन जो हमारा ज़्यादातर जो है कंप्यूटर में या मोबाइल में दो जीबी, चार जीबी तक ज़्यादा चलता है या आठ जीबी तक, छः जीबी तक चलता है। RAM क्या होता है, अगर हम कम जीबी का RAM ले लेते हैं, एग्जांपल हम कई बार जो है RAM जो एक जीबी का मोबाइल मोबाइल लिए हमने, उसमें एक जीबी RAM है तो कुछ महीना तक चलता है, लेकिन उसके बाद जो है हैंग होने लगता है। नया मोबाइल हम लेते हैं, कुछ टाइम तक चलता है और उसके बाद हैंग होने लग लगता है, सही नहीं चलता है। इसका रीज़न यही रहता है, हम मेमोरी का जो RAM नया फ़ोन लिए हैं उसका RAM जो है कैपेसिटी कम हो जाता है। लेकिन आप पूछेंगे जो हमने नया लिया था वो टाइम में तो चल रहा था, जी हाँ बिल्कुल चल रहा होगा, लेकिन होता क्या है, हम सॉफ्टवेयर जो है इंस्टॉल करते हैं। एग्जाम्पल एक जीबी का हमारा RAM है, उसमें हमने चार सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की कैपेसिटी है। नॉर्मल हमने चार जीबी जो है सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर दिया है, थोड़ा स्पेस बचा भी है और अच्छी तरह से स्मूथली वर्क कर रहा है। लेकिन जैसा कि हम लोग जानते हैं, कोई भी सॉफ्टवेयर रहता है महीने, दो महीने, तीन महीने में अपडेट होते रहता है, उसमें नए नए फीचर्स ऐड होते रहते हैं, नए नए फंक्शन उसमें ऐड होते रहते हैं। तो जैसा कि इसमें नए नए फीचर्स, नए नए फंक्शन ऐड होगा सॉफ्टवेयर में कोई सा भी, तो उसकी जो कैपेसिटी रहती है, नॉर्मल एक सॉफ्टवेयर अगर दस एम बी का है, उसमें नए नए फीचर्स ऐड होते रहेंगे तो बारह एम बी का हो जाएगा, पंद्रह एम बी का हो जाएगा, मे बी बीस एम बी का भी हो सकता है। लेकिन जो पहले से अभी अपेक्षा करें तो कोई सा भी सॉफ्टवेयर बीस एम बी, पच्चीस एम बी, चालीस, डेढ़ सौ एम बी तक का आते हैं और इसमें दिन पर दिन बढ़ने वाला ही है, क्योंकि इसमें नए नए फीचर्स ऐड होते रहेंगे, नए नए सिस्टम सॉफ्टवेयर ऐड होते रहेंगे। तो हमारा प्रॉब्लम यही रहता है, पुराना जब नया लेते हैं तो कंडीशन में चलता है, लेकिन कुछ दिन महीने के बाद, छः साल महीने के बाद जो है हैंग होने लगता है। इसका रीज़न यही रहता है, सॉफ्टवेयर जो हम अपडेट करते हैं, बार बार हमारा सॉफ्टवेयर अपडेट होते रहता है, उसमें कैपेसिटी बढ़ने लगता है। RAM तो हमारा एक जी बी ही रहता है, लेकिन जो हमने सॉफ्टवेयर उसमें यूज कर रहे हैं, चल रहा है, नेट यूज कर रहे हैं, तो नए नए सॉफ्टवेयर के जो अपडेट होते हैं बढ़ते रहते हैं, बढ़ते रहते हैं और फुल हो जाता है। मेमोरी कार्ड जो रहता है हमारा फुल हो जाता है। जो फुल हो जाएगा तो वो कंडीशन में हमारा मोबाइल प्रॉपर नहीं वर्क करेगा, हैंग हो जाएगा।
तो कभी भी आप बेसिक चीज़ें आप जान लीजिए, अगर मोबाइल लेते हैं, लैपटॉप लेते हैं, कंप्यूटर, उसमें RAM जो रहता है थोड़ा एक जी बी एडवांस में ही लीजिए। इससे फ़ायदा रहे ही रहेगा, आपका स्मूथली वर्क करेगा, हैंग नहीं होगा, लॉन्ग टाइम तक आपका मोबाइल वर्क करेगा या लैपटॉप वर्क करेगा। इसके एग्जाम्पल और एक समझ लेते हैं, आ, अगर RAM और सॉफ्टवेयर क्या है। एग्जाम्पल एक हमारा बोट है, एक नाव है, उसमें चार लोगों की चलने की कैपेसिटी है, क्षमता है, यानी कि बोट है उसमें चार लोग बैठेंगे तो आसानी से वो जाल मतलब नाव खे करके आगे हम जा सकते रहेंगे, चलेगा। लेकिन वो नाव पे अगर छह लोग बैठ जाएंगे तो कंडीशन में क्या होगा, नाव जो है डगमगाने लगेगा, सही आगे जाएगा नहीं, डूब जाएगा। उसी तरह से सॉफ्टवेयर RAM और मोबाइल भी है। RAM जो रहता है नॉर्मल चार जी बी चार सॉफ्टवेयर की ऑपरेट करने की, चलाने की कैपेसिटी है, उसमें हम ज़्यादा सॉफ्टवेयर कई बार इंस्टॉल कर दे रहे हैं या कैपेसिटी बढ़ते जा बढ़ जाता है, तो एक प्रॉब्लम यही होता है, मोबाइल हैंग होने लगता है, प्रॉपर नहीं वर्क करता है, चलता नहीं है। तो हैंग होने का रीज़न यही रहता है। और कभी भी जो RAM जो आप लेते हैं इसका एडवांस फीचर नए आप जो है तीन दो जी बी कम से कम आप दो जी बी का लीजिए, दो जी बी, तीन जी बी, चार, छः, जितना ज़्यादा ले सकते हैं। नॉर्मल आपको सिर्फ आपको कॉलिंग वगैरह करना है, नेट यूज करना है तो आपके लिए दो जी बी काफ़ी है या फिर एक जी बी ही काफ़ी है। अगर ज़्यादा सॉफ्टवेयर नहीं यूज़ करते हैं, गेम वगैरह नहीं चलाते हैं या फिर सोशल मीडिया ज़्यादा नहीं चलाते हैं तो नॉर्मल आपके लिए एक जी बी इनफ है। बट आप सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, यूट्यूब, फेसबुक या कोई सा भी सॉफ्टवेयर से बड़े बड़े गेम इंस्टॉल करना चाहते हैं, चलाना चाहते हैं, तो आपको ज़्यादा जी बी की लेने की ज़रूरत रहेगा, नहीं तो आपका बार बार हैंग होगा, प्रॉब्लम रहेगा, नहीं वर्क करेगा। आ, ये जो हम ज़्यादा जितना जितना ज़्यादा RAM का लेंगे, क्योंकि RAM जो रहता है ये हमारा महंगा पड़ता है, कॉस्टली रहता है। जितना ज़्यादा आप RAM का मोबाइल लेंगे उतना ज़्यादा आपका प्राइस जो है बढ़ जाएगा, ज़्यादा प्राइस का आएगा। अगर एक जी बी का ले रहे हैं एग्जाम्पल, आपको आज दस हज़ार का मोबाइल आ रहा है, वहीं पर आप अगर दो जी बी का लेंगे तो आपको बारह हज़ार पड़ सकता रहेगा, तीन जी बी लेंगे तो पंद्रह हज़ार के नियर में पड़ सकता रहेगा। यानी जितना ज़्यादा RAM लेंगे उतना ज़्यादा आपका प्राइस जो है बढ़ जाता है, क्योंकि RAM जो रहता है कैपेसिटी इसकी ज़्यादा महंगा पड़ता है। जितना अगर सोलह जी बी का अगर नॉर्मल मेमोरी कार्ड है, जितना खर्चा सोलह जी बी तक का मेमोरी कार्ड बनाने में लगता है, उतना खर्चा आपको दो जी बी RAM बनाने में खर्चा आ जाता है। तो ये चीज़ हमने बेसिक चीज़ें जाना है, RAM क्या है, मोबाइल क्यों हैंग होता है। नेक्स्ट वीडियो में जानने वाले हैं बैटरी हमारा क्यों जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है, कैमरा में जो अभी पोर्ट्रेट मोड आ रहे हैं या फिर एच डी आर आते हैं या फिर कैमरा में और भी नए नए फीचर्स आते हैं, ये सब के बारे में जाने, सब क्या चीज़ है, कैसे वर्क करता है, कौन सा कैमरा का मोबाइल लेना चाहिए, कौन सा टेक्नोलॉजी का मोबाइल लेना चाहिए, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का लेना चाहिए।
नेक्स्ट वीडियो में अलग अलग पार्ट्स में जानते रहेंगे वन बाई वन। एक ही में बनाएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। अगर आपको कुछ जानकारी मिला है वीडियो में, अच्छा लगा है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, नहीं तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। और भी इस तरह से नए नए टेक्नोलॉजी के बारे में, होम अप्लायंस के बारे में, इलेक्ट्रॉनिक के बारे में जानने के लिए हमसे जुड़ सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने में जो बेल आता है ऑल नोटिफिकेशन आता है उसको ऑन जरूर करें, जिससे कुछ भी इस तरह से वीडियो बनाए तो आपके पास भेज सके और आप भी सीख सके, इसका एंजॉय ले सके, मज़ा ले सके। आप वीडियो और भी लोग पास शेयर करें या सोशल मीडिया पर शेयर कर सकते हैं। आज आपका दिन शुभ हो। Thank you.